हेलो गाइस, तो इस मंथली current affairs वाले वीडियो में साल 2021 के जनवरी मंथ के पहले वाले पार्ट को हम लोग कवर करेंगे। देखो मंथली वीडियोस में आपको बता दूं टोटल चार वीडियोस हम कवर करेंगे टुकड़ों टुकड़ों में, लगभग 300 क्वेश्चन एक महीने में हम लोग कवर करेंगे। तो ये साल के जनवरी मंथ का पहला वाला पार्ट होगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे इसको स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि Railway बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा सुनीत शर्मा को। तो इनका नाम आपको याद रखना है और ये किनकी जगह लेंगे? विनोद कुमार यादव की जगह लेंगे। बाकी यशवर्धन कुमार सिन्हा ये मुख्य सूचना आयुक्त चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर बने थे। विशाल वी शर्मा यूनेस्को में भारत के स्थायी प्रतिनिधि बने और के गोपाल कृष्णन आरबीआई ने रिजर्व Bank इनोवेशन हब का पहला अध्यक्ष इनको नियुक्त किया था। अच्छा, रेल मंत्री कौन है हमारे? पीयूष गोयल है। और कई बार ये प्रश्न भी एग्जाम में आ चुका है कि पहले स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री का नाम क्या है? जॉन मथाई नाम है। अच्छा, ये वाला भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि किसे 2020 के प्रतिष्ठित इंजीनियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा विनोद कुमार यादव को। अभी मैंने आपको बताया था ये Railway बोर्ड के आपके पूर्व चेयरमैन और सीईओ थे और अब तो नए बन गए सुनीत शर्मा। तो विनोद कुमार यादव को अभी इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इन्हें ये पुरस्कार institution of engineering and technology के द्वारा भारतीय Railway के आधुनिकीकरण और सुधारों के लिए किए गए उनके उत्कृष्ट योगदान को सम्मानित करने के लिए यह अवार्ड दिया गया। तो इनका नाम याद रखना। बाकी हेमंत कुमार आपको याद होगा, डीआरडीओ ने साइंटिस्ट ऑफ द ईयर का अवार्ड इन्हें दिया था। नीतल नारंग भारतीय सॉफ्टबॉल फेडरेशन की ये पहली महिला अध्यक्ष बनी थी और पंडित सतीश व्यास 2020 के तानसेन सम्मान से सम्मानित किया गया था इनको। अच्छा, नेशनल इंजीनियरिंग डे कब होता है? 15 सितंबर को होता है। और देखो आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि इन सभी क्वेश्चंस का पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगा, जिसे आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो अपनी crack exam एप्लीकेशन से। और दूसरी बात, ये पूरा वीडियो देखने के बाद इन सभी क्वेश्चंस की आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सको, इनका टेस्ट आप लगा सको, इसके लिए इनकी Quiz भी बना करके अपलोड कर दी जाएगी और वो भी आपको कहाँ मिलेगी? अपनी crack exam एप्लीकेशन पे। तो अगर एप्लीकेशन आपने अभी तक इंस्टॉल नहीं किया तो कर लीजिएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर हमारी ये सीरीज आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज वीडियोस को लाइक जरूर करना और हमें मोटिवेट जरूर करना वीडियोस को लाइक और शेयर करके। तो चलिए इस वीडियो का हम टारगेट भी रखते हैं लाइक का, टेन थाउजेंड लाइक्स का हम इसका टारगेट रखते हैं। देखते हैं आप कितनी हमारी मदद कर सकते हैं। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर है फाइव आईज नेटवर्क के छठे सदस्य के रूप में कौन सा देश शामिल हो रहा है? तो आंसर होगा जापान। तो ये जो फाइव आईज है ये ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन, कनाडा, न्यूजीलैंड और अमेरिका का एक खुफिया नेटवर्क है। तो नॉर्थ कोरिया और चाइना के द्वारा उत्पन्न खतरों के जवाब के लिए सहयोगी नेटवर्क का गठन किया गया था और अब जापान भी इस नेटवर्क में शामिल हो रहा है। देखो जापान की कैपिटल टोक्यो है, करेंसी है येन, प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा, ये नए बने थे कुछ समय पहले, इनका नाम याद रखना।
फिर है भारत और किस देश के बीच स्काईरोज नाम का एक अभ्यास आयोजित किया जाएगा? तो आंसर होगा फ्रांस। तो भारत और फ्रांस के राफेल फाइटर जेट्स ये राजस्थान के जोधपुर में स्काईरोज नाम के एक युद्ध अभ्यास में हिस्सा लेंगे और ये एक्सरसाइज इसी साल जनवरी में होनी है। कहाँ पे होनी है ये याद रखना है आपको, राजस्थान के जोधपुर में। और देखो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि राफेल लड़ाकू विमान पहली बार किसी एक्सरसाइज का हिस्सा बनेंगे इसीलिए। अच्छा देखो फ्रांस की जो कैपिटल है वो पेरिस है, प्रधानमंत्री जीन कॉस्टेक्स है और प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रॉन। वैसे हम फ्रांस के साथ शक्ति नाम का एक्सरसाइज भी करते हैं, वरुण एक्सरसाइज करते हैं और एक गरुड़ नाम की एक्सरसाइज भी करते हैं फ्रांस के साथ। फिर है सीआईएसएफ के डायरेक्टर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा सुबोध कुमार जायसवाल को। देखो सीआईएसएफ मतलब हो गया सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स और डायरेक्टर जनरल अब इसके बन गए सुबोध कुमार जायसवाल। बाकी सुनील कुमार ये बीएसएफ के अभी इंस्पेक्टर जनरल बने थे। Rajat Dutta Indian armed force medical services के डायरेक्टर जनरल बने थे और आर्या राजेंद्रन देश की सबसे युवा मेयर बनी ये, केरल के तिरुवनंतपुरम में पार्षद चुनी गई थी ये। तो इस प्रश्न से सुबोध कुमार जायसवाल का नाम आपको याद रखना है। फिर है भारत का पहला एथेनॉल प्लांट की स्थापना ये कहाँ पे की जाएगी? ये की जाएगी छत्तीसगढ़ में। तो अभी छत्तीसगढ़ सरकार ने पीपीपी मॉडल के तहत राज्य में स्थापित होने वाले देश के पहले इथेनॉल प्लांट के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। तो भोरम देव सहकारी शक्कर कारखाना में ये प्लांट स्थापित किया जाएगा और ये किसानों को गन्ना मूल्य का समय पर भुगतान सुनिश्चित करने में भी महत्वपूर्ण साबित होगा। देखो छत्तीसगढ़ की कैपिटल रायपुर है, मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल, गवर्नर है अनुसुईया उइके और यहाँ के चीफ जस्टिस हैं पी आर रामचंद्रन मेनन। फिर है किस स्टील कंपनी ने वाटर मैनेजमेंट में उत्कृष्टता के लिए सी आई आई नेशनल अवार्ड 2020 जीता है? तो आंसर होगा टाटा स्टील ने। तो अभी टाटा स्टील ने वाटर मैनेजमेंट में उत्कृष्टता यानी कि एक्सीलेंस के लिए सी आई आई नेशनल अवार्ड जीता है। अच्छा टाटा स्टील के चेयरमैन है नटराजन चंद्रशेखरन, सीईओ हैं टीवी नरेंद्रन। अच्छा अभी सेल से आपको याद होगा इसने golden peacock environment management award 2020 जीता था। Steel authority of India limited इसकी फुल फॉर्म हो गई। फिर है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कोरोना महामारी से संबंधित जानकारी के लिए किस नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया था? तो आंसर होगा डब्ल्यू एच ओ कोविड नाइन्टीन। तो ये एप्लीकेशन यूजर्स को कोविड नाइन्टीन पर न्यू अपडेट देगी और इस एप्लीकेशन को W H O COVID nineteen application का नाम दिया गया। देखो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात करेंगे तो इसका हेडक्वार्टर याद रख लो आप, जेनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसके डायरेक्टर जनरल हैं तेद्रोस अधानम।
फिर अभी हाल ही में जॉनी मुलाग पदक के पहले प्राप्तकर्ता कौन बन गए? तो आंसर होगा अजिंक्य रहाणे। तो अभी अजिंक्य रहाणे जॉनी मुलाग मेडल पाने वाले पहले क्रिकेटर बन गए हैं। तो अभी बॉक्सिंग डे टेस्ट मैच के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी को जॉनी मुलाग पदक से सम्मानित किया गया। जॉनी मुलाग ये कौन थे? तो ये 1968 के ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट टीम के कप्तान थे, जिनके नाम पर इस मेडल का नाम रखा गया। और जॉनी मुलाग ये विदेशी दौरे पर जाने वाले पहली ऑस्ट्रेलियाई टीम के कप्तान थे। तो इनका नाम याद रखना। बाकी महेंद्र सिंह धोनी से भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने पढ़े थे, जैसे कि दशक डिकेड के आईसीसी ओडीआई और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल टीम का कप्तान इनको चुना गया था और ICC spirit of the cricket award of the decade का खिताब इन्होंने जीता था। बाकी विराट कोहली से आपको याद होगा, sir Garfield Sobers male cricketer of the decade चुना गया और one day player of the decade award से भी इनको नवाजा गया था। तो इस प्रश्न से याद रखना अजिंक्य रहाणे का नाम, क्योंकि जॉन मुलाग पदक जीतने वाले पहले प्राप्तकर्ता बन गई है। फिर अभी हाल ही में एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए? तो आंसर होगा जोंग शेनशा। तो अभी तक तो आप जानते होंगे एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति थे कौन? मुकेश अंबानी। तो अभी हाल ही में जारी Bloomberg billionaires Asia rich list के अनुसार चीन के वाटर किंग कहे जाने वाले कारोबारी झोंग शेनशा ये एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं और सेकंड नंबर पे आ गए मुकेश अंबानी। फिर किस देश ने 2023 तक लकड़ी के बने दुनिया के पहले उपग्रह को विकसित करने की घोषणा की? तो आंसर होगा जापान ने। तो जापान की एक कंपनी और क्योटो यूनिवर्सिटी ये साथ में मिलकर के दुनिया की पहली लकड़ी की सैटेलाइट बनाने पर काम कर रही है। तो ये लकड़ी की जो सैटेलाइट बना रहे हैं, तो इस मटेरियल का प्रयोग पहले पृथ्वी के अलग अलग वातावरण में किया जाएगा। एक्चुअली में क्या होता है, जो उपग्रह होते हैं, जो सैटेलाइट होते हैं, उनकी बड़ी संख्या, उनकी बढ़ती संख्या के कारण अंतरिक्ष में कचरा बढ़ता जा रहा है, जिसे स्पेस जंक कहते हैं। तो अगर लकड़ी की सैटेलाइट बन जाएगी तो पृथ्वी के वातावरण में लौटने पर वो जल जाएगी। इससे किसी भी तरह के हानिकारक पदार्थ भी नहीं निकलेंगे और किसी भी तरह का मलबा भी धरती पर नहीं गिरेगा। तो कौन बना रहा है? जापान। फिर एक किस राज्य की सरकार ने घाट पेयजल योजना शुरू की है? तो आंसर होगा उत्तराखंड सरकार ने। तो इस योजना को मुख्य रूप से उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में शुरू किया गया है। और इस घाट परियोजना का उद्देश्य क्या है? लोगों को घर तक स्वच्छ और साफ पानी उपलब्ध कराना। देखो उत्तराखंड की दो कैपिटल है, विंटर कैपिटल इसकी देहरादून है और अभी समर कैपिटल बन गई है गैरसैंण। फिर हाल ही में इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन बन गए? तो आंसर होगा डॉक्टर जयलाल। बाकी संगीता श्रीवास्तव ये इलाहाबाद विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति वाइस चांसलर बनी। वर्षा जोशी राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की अध्यक्ष बनी और उदय शंकर ये फिक्की के नए अध्यक्ष बने थे।
फिर अभी हाल ही में भारतीय सेना प्रमुख मनोज मुकुंद नरवणे को किस देश के द्वारा गार्ड ऑफ ऑनर सम्मान से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा दक्षिण कोरिया। और देखो, इसी से लिंक करके आपको याद दिला दूं, अभी दिसंबर 2020 की बात है, जब ये यूनाइटेड अरब अमीरात और सऊदी अरब की यात्रा पर थे तो उन्हें यूनाइटेड अरब अमीरात ने गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया था। और साथ में मैंने आपको तब यह भी बताया था कि यूनाइटेड अरब अमीरात और सऊदी अरब जाने वाले ये पहले भारतीय सेना प्रमुख बने थे, तो वो पॉइंट भी ध्यान रखना। फिर है भारत के सिक्सटी सेवेंथ शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बन गए? तो आंसर होगा लियोन मेंडोंका। ये गोवा के खिलाड़ी हैं लियोन मेंडोंका, जो कि भारत के अभी सिक्सटी सेवेंथ शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। और इससे पहले सिक्सटी सिक्स्थ नंबर के कौन थे? जी आकाश थे, वो चेन्नई के थे। और उससे पहले सिक्सटी फिफ्थ नंबर के रौनक साधवानी थे, जो कि नागपुर से थे। और उससे पहले सिक्सटी फोर्थ नंबर के थे पृथु गुप्ता, जो गुड़गांव से थे। अच्छा, हमारे पहले ग्रैंड मास्टर कौन थे? विश्वनाथ आनंद थे, जिन्हें पहला राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार भी मिला था 1991 में। अच्छा, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से देखो आपको वो पांच नाम याद होने चाहिए पांच खिलाड़ियों के जिनको 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला था। चलो ये प्रश्न फिर से मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा। देखो मैं चाहता हूं बार बार इसीलिए पूछता हूं, अगर आप में से किसी को याद नहीं हो तो आप उसको इतनी बार लिखें, इतनी बार लिखें कि वो आपको याद हो जाए। तो यहाँ आपको मैं पूछ रहा हूँ तो लिखने का मौका मिल रहा है, क्योंकि मौका मिलेगा तभी आप चौका मारोगे। तो ये आप पांचों के नाम लिख के बताओ जिनको 2020 का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला, साथ में किस खेल से संबंध रखते हैं ये भी लिखना अगर आता है तो। और चेस की बात हो रही है और हम वर्ल्ड चेस डे भूल जाए ये तो हो ही नहीं सकता। चलो ये भी बताओ, वर्ल्ड चेस डे ये हम कब मनाते हैं ये भी आप ही बताओ। और शतरंज की बात है तो इसकी जो ऑफिशियल बॉडी है वो है फिडे, इंटरनेशनल चेस फेडरेशन। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? लॉजेन स्विट्जरलैंड में है। और अगर दुनिया में बात करेंगे इस समय शतरंज में वर्ल्ड चैंपियन कौन है? मैग्नस कार्लसन है, जो कि नॉर्वे से हैं। फिर डीआरडीओ और भारतीय नौसेना ने किस नाम से भारत का पहला एयर ड्रॉप कंटेनर का सफल परीक्षण किया? तो आंसर होगा सहायक एनजी। तो ये एक एयर ड्रॉप्ड कंटेनर है और इसे डीआरडीओ ने बनाया है, इसका नाम रखा है सहायक एनजी। वैसे तो देखो इससे पहले भी हमारे पास एक था और उसका नाम था सहायक एम के वन। तो आप कह सकते हो ये इसका अपग्रेडेड वर्जन है। और ये होता क्या है तो मैंने आपको समझाया था, एक उदाहरण लो, जैसे कि समुद्र में कोई शिप है, हमारा कोई शिप है जिसको किसी चीज की जरूरत पड़ गई तो वापस वो समुद्र तट पे तो लेने नहीं आएगा। जैसे कि एक सिचुएशन हमने ली थी, युद्ध चल रहा है हमारा, हमारे हथियार खत्म हो गए या हमारे सैनिकों को खाना चाहिए, तो वो युद्ध को रोक करके कि भाई साहब रुक जाओ हम सामान लेकर के आ रहे हैं, ऐसे तो नहीं जाएगा, देंगे। तो हम हवाई जहाज के थ्रू इस कंटेनर में जो भी सामान रखना है, जैसे कि हथियार हो गया, खाना हो गया, उसको ऊपर से नीचे फेंक देंगे तो ये आराम से नीचे एग्जैक्ट पोजीशन पे गिर जाएगा और हमारा काम हो जाएगा। और ये भारत का पहला स्वदेशी रूप से डिजाइंड किया हुआ और डेवलप किया हुआ एयर ड्रॉप्ड कंटेनर है और ये कंटेनर 50 किलो तक का लोड कैरी कर सकता है। अच्छा, डीआरडीओ के अध्यक्ष का नाम क्या है? जी सतीश रेड्डी। इनका कार्यकाल अभी दो साल के लिए बढ़ाया दिया गया था। और देखो डीआरडीओ से आप एक टॉर्पेडो का नाम याद रखो, अभी इसने बनाया था जिसका नाम था वरुणास्त्र। टॉर्पेडो क्या होता है? जो पानी के अंदर सबमरीन होती है तो वो पानी के नीचे जो मिसाइल छोड़ती है उसे कहते हैं टॉर्पेडो। तो हमने जो बनाया था डीआरडीओ ने, उसका नाम रखा था वरुणास्त्र। उसके अलावा हमने एक एंटी टॉर्पेडो सिस्टम भी बनाया था, मतलब टॉर्पेडो से बचने के लिए हमने जो सिस्टम बनाया था और उसका नाम हमने रखा था मारीच। तो ये भी आप याद रखो। फिर है सेल की पहली महिला चेयरपर्सन कौन बन गई है? बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है ये, सोमा मंडल इनका नाम है और ये सेल की पहली महिला चेयरपर्सन बन गई हैं, तो इनका नाम याद रखना। बाकी सुनीत शर्मा ये Railway बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ बने थे, ये नाम भी याद रखो। सुबोध कुमार जायसवाल ये सीआईएसएफ के नए डायरेक्टर जनरल बने और अरूप कुमार गोस्वामी आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बने। सेल ने अभी आपको याद होगा golden peacock environment management award जीता था। सेल मतलब steel authority of India limited और इसके सीईओ हैं अनिल कुमार चौधरी। फिर है ब्रिटेन के नाइटहुड सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा लुइस हैमिल्टन को। ब्रिटेन के फार्मूला वन ड्राइवर हैं ये लुइस हैमिल्टन, आप जानते ही हो, और मर्सिडीज के ये ड्राइवर हैं। और अभी इन्हीं को ब्रिटेन की क्वीन ने सर्वोच्च नागरिक सम्मान नाइटहुड से सम्मानित किया है। और मैंने आपको बताया था जब भी किसी व्यक्ति को ये सम्मान मिलता है ना तो उसके नाम के आगे सर लगाया जाता है। और इसी के साथ आपको बता दूं कि लुइस हैमिल्टन ये सम्मान पाने वाले छठे फार्मूला वन ड्राइवर बन गए हैं। और आप जानते ही हो कि लुइस हैमिल्टन ने इस साल लगातार चौथे साल विश्व खिताब जीता था। और देखो एक बार फिर से उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो इस वीडियो को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, आपको बता दूं कि साल 2020 में जितनी भी फार्मूला वन रेसेज हुई हैं वो किस किस ने जीती हैं, उनके नाम आपको याद रखने हैं। वैसे तो टोटल 17 रेसेज हुई थी और उन नामों को याद रखने का एक ट्रिकी ऑडियो मैंने बना दिया है, तो अगर वो अभी तक आपने नहीं सुना तो सुन लीजिएगा। एक बार आप उस ऑडियो को सुन लोगे ना, वो सारे क्वेश्चंस आपके क्लियर हो जाएंगे। और इतना ही नहीं, वो ऑडियो सुनने के बाद आप अपना टेस्ट भी लगा लेना ताकि आपको ये तसल्ली हो जाए कि हाँ वो सारे नाम आपको याद हो चुके हैं। टेस्ट आपको अपनी crack exam एप्लीकेशन पे मिल जाएगा और ऑडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर अभी हाल ही में दुनिया का सबसे अधिक स्वीकार्य नेता किसे चुना गया? तो आंसर होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। तो विश्व के नेताओं की उनके कार्यकाल में स्वीकृति पर नजर रखने वाली डेटा फर्म मॉर्निंग कंसल्ट के सर्वे के अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 55% स्वीकृति के साथ विश्व के नेताओं में टॉप पर हैं। तो मॉर्निंग कंसल्ट के सर्वे के अनुसार 75% लोगों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का समर्थन किया और 20 प्रतिशत ने उन्हें स्वीकार नहीं किया, जिससे उनकी कुल स्वीकृति रेटिंग 55 प्रतिशत है, जो दुनिया के अलग अलग देश के नेताओं में सबसे ज़्यादा है। साथ में एक और पॉइंट मैंने आपको बताया था कि ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन, उनकी स्वीकृत रेटिंग नेगेटिव रही है, जिसका मतलब ये हो गया कि उनका समर्थन करने वाले कम है और विरोध करने वाले ज़्यादा है। फिर है हाल ही में किसे उप चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया, तो आंसर होगा उमेश सिन्हा को, यानी कि डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर ये बन गए हैं उमेश सिन्हा। अच्छा देखो, वैसे तो एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन है वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं पूछा जाएगा ये वाला, लेकिन यहाँ से आपसे क्या पूछा जा सकता है? आपसे पूछा जा सकता है कि हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है, सुनील अरोड़ा है। उसके अलावा चुनाव आयुक्त आपसे पूछा जा सकता है, इलेक्शन कमिश्नर कौन है, राजीव कुमार है और सुशील चंद्र है। तो ये आप जरूर याद रखो। और देखो, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 को, और यही कारण है कि हर साल 25 जनवरी को हम नेशनल वोटर्स डे के रूप में मनाते हैं। ये प्रश्न भी आप याद रखो, ये प्रश्न भी आ सकता है। उसके अलावा आप याद रख सकते हो 25 जनवरी को एक और डे मनाते हैं, नेशनल टूरिज्म डे, ठीक है, तो ये भी याद रखना। बाकी जेके माहेश्वरी सिक्किम हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बन गए, हिमा कोहली तेलंगाना हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बनी, और एस मुरलीधर ये उड़ीसा हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बने, जबकि अभी तक उड़ीसा हाईकोर्ट के जो चीफ जस्टिस थे मोहम्मद रफ़ीक, ये मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में चले गए। और देखो अभी काफ़ी राज्यों के जो हाईकोर्ट है वहाँ के चीफ जस्टिस बदले गए हैं, तो वैसे तो हम सारे कवर कर लेंगे यहाँ पे, लेकिन एक साथ एक साथ आप उनको रिवाइज कर सको इसलिए छोटा सा मैंने ऑडियो तैयार कर दिया, मुश्किल से दो या तीन मिनट का वो ऑडियो है, तो वो ऑडियो भी आप सुन लेना ताकि रिविजन आपका हो जाए बस, क्योंकि ये पढ़ तो आप सारे पॉइंट लोगे लेकिन एक साथ आपको पढ़ने को मिल जाएगा, रिवीजन करने को मिल जाएगा, इसीलिए मैं ऑडियो तैयार करता हूँ आपका रिवीजन एक साथ कराने के लिए। तो उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे खबरी एप्लीकेशन पे चले जाओगे, वहां आप मुझे फॉलो कर लेना। फॉलो कैसे करोगे, जो अपना crack exam नाम आपको वहां पे दिखाई देगा, जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे फॉलो का बटन आ जाएगा, तो वहां से आप मुझे फॉलो कर लेना और पास में बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को सेट जरूर कर लेना, ताकि जब भी इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऑडियोज डलेंगे उनका नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगा और आप उसका फायदा उठा सकेंगे। और हाँ गाइज, आगे बढ़ने से पहले आपको याद दिला दूं, अगर आपको ये current affairs की सीरीज अच्छी लग रही है, मेरी मेहनत अच्छी लग रही है, तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक ज़रूर करा करें, आप लोग अपना रेस्पॉन्स ज़रूर दिया करें, क्योंकि आप लोगों के लिए मेहनत करने के लिए आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। चलो एक काम करते हैं, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं। तो आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं टेन थाउजेंड लाइक्स का। तो उम्मीद करूंगा इस टारगेट को अचीव करने में आप लोग मेरी हेल्प करेंगे। तो इसके लिए आपको वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना होगा अपने दोस्तों में, अपने स्टडी ग्रुप में या अपने व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप में आप इसे शेयर ज़रूर करें। और अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो आपके crack exam चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद में पास में जो बेल आइकन है उसके जरूर क्लिक कीजिएगा, ताकि आपको आने वाले सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकें और आप उनका बेनिफिट उठा सकें। अभी हम बढ़ते हैं आगे।
फिर अभी हाल ही में किस देश ने अपने राष्ट्रगान में एक शब्द को बदल दिया था? तो आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया ने। एक्चुअली में अभी ऑस्ट्रेलिया ने एकता की भावना को दिखाने और स्वदेशी लोगों का सम्मान करने के लिए अपने राष्ट्रगान में एक शब्द को बदल दिया। तो इनके नेशनल एंथम में दूसरी पंक्ति थी for we are young and free, तो उसे बदल के क्या कर दिया, for we are one and free, यानी कि यंग को रिप्लेस कर दिया वन से। हिंदी में बोलूंगा तो पहले जो इसका मतलब होता था वो था हम युवा और स्वतंत्र हैं, और युवा को अब एक से बदल दिया तो अब क्या बन गया, हम एक हैं और स्वतंत्र हैं। और आपको बता दूं एडवांस ऑस्ट्रेलिया फेयर ये ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रगान है, जिसे लिखा था पीटर डॉट्स मैककॉर्मिक ने। देखो ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल कैनबेरा है, करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर और प्रधानमंत्री है स्कॉट मॉरिसन। फिर है एनसीसी के डायरेक्टर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा तरुण कुमार को। तो अभी लेफ्टिनेंट जनरल तरुण कुमार को एनसीसी के डायरेक्टर जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है और ये इस तरह से एनसीसी के तैंतीसवें डायरेक्टर जनरल बने। बाकी सुबोध कुमार जायसवाल हमने पढ़ा सीआईएसएफ के डायरेक्टर जनरल बने। सुनीत शर्मा, ये तो मैं आपको चीजें रटवा ही दूंगा, आप चिंता मत करो, Railway बोर्ड के ये नए चेयरमैन और सीईओ बने। और सोमा मंडल सेल की पहली महिला चेयरपर्सन बनी। एनसीसी की फुल फॉर्म होती है नेशनल कैडेट कॉर्प, जिसका मोटो होता है एकता और अनुशासन, यूनिटी और डिसिप्लिन। फिर हाल ही में देश का पहला रिमोट मॉनिटरिंग किस शहर में लॉन्च किया गया? तो आंसर होगा हैदराबाद में। तो अभी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने तेल रिफाइनरियों की टरबाइनों के लिए देश का पहला रिमोट मॉनिटरिंग सिस्टम को लॉन्च किया। और अभी हमारे तेल, गैस और स्टील मिनिस्टर हैं धर्मेंद्र प्रधान, उन्होंने इसका उद्घाटन किया। कहाँ पे? हैदराबाद में। तो देखो आपको बता दूं, इसका फायदा ये होगा कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के आठ रिफाइनरियों के जो 27 टरबाइन है उनको डिजिटल रूप से दूर से ही बैठकर यानी कि हैदराबाद से ही मॉनिटर किया जा सकेगा, उन पर निगरानी रखी जा सकेगी। बाकी आपको बताया भारत का पहला चंदन संग्रहालय ये स्थापित किया गया कर्नाटक में, और भारत का पहला टायर पार्क स्थापित किया गया पश्चिम बंगाल में। और गोवा से आप याद रख सकते हो भारत का पहला सैंड ड्यून पार्क स्थापित किया गया गोवा में। फिर हाल ही में किस भारतीय को Mother Teresa memorial award for social justice 2020 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा डॉक्टर प्रदीप कुमार, संजय पांडे और के के शैलजा को। अच्छा देखो यहाँ से एक प्रश्न मैंने आप लोगों को बताया था कि पिछले साल एक एग्जाम में ये प्रश्न आया था कि ये मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड्स ये कौन सा संगठन देता है, तो याद रखना हारमोनी फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। तो इतना डीप में ये प्रश्न पूछा गया था। और इस बार ये जो अवार्ड दिए गए इसमें तीन भारतीय हैं। वैसे मैं आपको सारे नाम बता देता हूँ, कम से कम तीन ये भारतीयों के नाम तो आप याद रखना। डॉक्टर प्रदीप कुमार मैंने आपको बताया, संजय पांडे ये आईपीएस ऑफिसर है, महाराष्ट्र से हैं, के के शैलजा आप जानते हो केरल की हेल्थ मिनिस्टर है। बाकियों के नाम भी देख लो, डॉक्टर एंथोनी जो कि यूएस से हैं, फादर फेबियो इटली से हैं, और क्रिस्टीन फ्रेंकासी और अलेक्जेंडरो ये इटली से हैं, और शेफ हैं विकास खन्ना।
और इनका नाम तो आपने वैसे पढ़ा भी होगा, इन्होंने एक बुक लिखी थी अभी, किचन टू ग्रेटिट्यूड। बढ़ते हैं आगे। फिर अभी किस राज्य ने एक जिला एक शिल्प नाम से अभियान शुरू किया था? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश की सरकार ने। आ, आपको याद होगा उत्तर प्रदेश की एक योजना आई थी, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, यानी कि एक जिला एक उत्पाद योजना, जिसमें क्या होता है राज्य सरकार हर जिले के एक प्रोडक्ट की अच्छे से मार्केटिंग करती है ताकि वो उस जिले की पहचान बन जाए, जैसे कि अलीगढ़ के ताले हो गए, मिर्जापुर की कालीन वगैरह हो गई, उसी तरह से। तो अब उसी तरह से मध्य प्रदेश ने भी ये योजना शुरू की है, एक जिला एक शिल्प योजना, और इसे अभी भोपाल में लॉन्च किया गया। तो भोपाल की जो जरी है या जरदोजी हस्तशिल्प है, जरी का काम कहते हो जिसे आप, उसका प्रमोशन किया जाएगा। और ऐसे ही बाकी शहरों को भी एक एक प्रोडक्ट को सेलेक्ट करके उनको प्रमोट करेंगे ये। मध्य प्रदेश की कैपिटल देखो भोपाल है, शिवराज सिंह चौहान हो गए मुख्यमंत्री, आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर है, और नए चीफ जस्टिस कौन बन गए यहाँ पे? मोहम्मद रफीक, जो कि पहले उड़ीसा में थे, और उड़ीसा में अब नए चीफ जस्टिस कौन बन गए? एस मुरलीधर। फिर है वहाना मास्टर क्लास नाम की बुक को किसने लिखा है? तो इसको लिखा है अल्फ्रेडो कोवेल्ली ने। तो इटली के लेखक हैं ये अल्फ्रेडो कोवेल्ली, और इन्होंने बच्चों और युवाओं के लिए अपनी नई बुक वहाना मास्टर क्लास को लॉन्च किया है। ये जो बुक है ये भगवान गणेश की कहानी पर आधारित है, जो महान कारनामों में उनके साथ देने के लिए एक नए वाहन की तलाश करते हैं। बाकी माधव भंडारी अयोध्या नाम की बुक लिखी इन्होंने, और नीना रॉय ने कौन सी बुक लिखी थी? अमेजिंग अयोध्या। बाकी Rajinder Sachar in pursuit of justice, ये आत्मकथा है राजिंदर सच्चर की, जिनके मरणोपरांत इसको लॉन्च किया गया। फिर है हाल ही में रामेश्वरम हिंदी पत्रकारिता पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर होगा रवीश रंजन शुक्ला को। तो रामेश्वरम संस्थान झांसी के द्वारा हर साल की तरह इस साल भी प्रतिष्ठित पत्रकार और समाज सेवी स्वर्गवासी रामेश्वरम दयाल त्रिपाठी जी की पुण्य स्मृति में हिंदी पत्रकारिता के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने के लिए एनडीटीवी इंडिया के पत्रकार रविश रंजन शुक्ला को ये रामेश्वरम हिंदी पत्रकारिता पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया जाएगा। बाकी पंडित सतीश व्यास 2020 के तानसेन सम्मान से इनको सम्मानित किया गया। Vidyut Mohan young champions of the earth के रूप में इनको चुना गया, और पूजा देवी जम्मू कश्मीर की पहली महिला बस ड्राइवर बनी है। फिर बताओ उत्तराखंड हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा राघवेंद्र सिंह चौहान को। ये जो राघवेंद्र सिंह चौहान है ना, ये अभी तक तेलंगाना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस थे, जिन्हें अब उत्तराखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के रूप में नियुक्त कर दिया गया। अच्छा बताओ फिर तेलंगाना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस कौन बन गए? ये हिमा कोहली बनी है और तेलंगाना हाईकोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस बनी है ये। बाकी जेके माहेश्वरी सिक्किम हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बने। मोहम्मद रफीक ये मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बने, तो ये नाम भी ध्यान रखना।
फिर अभी हाल ही में एक लाख करोड़ के मार्केट कैप को पार करने वाली पहली दुपहिया कंपनी कौन सी बन गई है? टू व्हीलर कंपनी कौन सी बन गई? तो आंसर होगा बजाज ऑटो। तो बजाज ऑटो ये दुनिया भर में एक लाख करोड़ के मार्केट कैपिटल बाजार पूंजीकरण को पार करने वाली पहली टू व्हीलर कंपनी बन गई है। और ये जो बजाज ऑटो है, मोटरसाइकिल का दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरर है, निर्माता है, और थ्री व्हीलर का सबसे बड़ा निर्माता है। तो ऑटोमोबाइल के सेक्टर में बात करेंगे तो देखो ऐसा करने वाली तो ये चौथी कंपनी होगी। इनसे पहले तीन थी, मारुति सुजुकी, महिंद्रा और टाटा मोटर्स। और वैसे अगर भारत में सबसे ज्यादा मार्केट कैपिटल वाली कंपनी कौन सी है बात करेंगे तो रिलायंस इंडस्ट्रीज है, सेकंड नंबर पे टीसीएस है। फिर है किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री माटी कला रोजगार योजना को शुरू किया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश की सरकार ने। तो राज्य में प्लास्टिक से बने सामानों को रोकने के लिए और मिट्टी कला को बढ़ावा देने के लिए उत्तर प्रदेश की सरकार ने ये मुख्यमंत्री माटी कला रोजगार योजना को शुरू किया है। तो इस योजना के तहत कुमार जाति को 10 लाख रुपए तक का लोन बिना ब्याज के दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश की कैपिटल लखनऊ है। योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री हो गए और आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हो गई। चीफ जस्टिस कौन है? गोविंद माथुर है। यहाँ का ये राजकीय पक्षी आप याद रखो, ये सारस है। राजकीय पशु तो बारहसिंगा होता है और राजकीय फूल है पलाश, राजकीय वृक्ष अशोक का वृक्ष है। फिर है किस राज्य सरकार ने किसान फसल राहत योजना शुरू की है? तो आंसर होगा झारखंड की सरकार ने। तो झारखंड की सरकार ने किसान फसल राहत योजना को शुरू किया है, जो भारत सरकार की प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की जगह लेगी। तो इस योजना में यदि किसानों को किसी भी प्राकृतिक आपदा के कारण फसल का नुकसान होता है तो उन्हें मुआवजा दिया जाएगा। और इस योजना की वजह से अब किसानों को नुकसान नहीं होगा, जिससे कि उनकी आय बढ़ेगी, इनकम बढ़ेगी और वह आत्मनिर्भर बनेंगे। देखो झारखंड की कैपिटल रांची है, मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन और गवर्नर हैं द्रौपदी मुर्मू। फिर अगला प्रश्न है कि तमिलनाडु हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बन गए? तो आंसर होगा संजीव बनर्जी। तो देखो अभी तक जो मद्रास हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस थे कौन? अमरेश्वर प्रताप शाही, जो अभी इकतीस दिसंबर को रिटायर्ड हो गए थे और अब मद्रास हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बन गए संजीव बनर्जी, तो इनका नाम याद रखना। बाकी देखो अगर मैं बात करूं राघवेंद्र सिंह चौहान की, तो उत्तराखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बने। बताओ हिमा कोहली कहाँ की बनी थी? तेलंगाना हाईकोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस बनी थी। और जेके माहेश्वरी कहाँ के बने थे? सिक्किम हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बने थे। बाकी और भी मैं आपको रिवाइज कराऊं क्या? चलो कुछ और नामों का रिवीजन करो, जैसे कि मोहम्मद रफीक, ये मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बने। अरूप कुमार गोस्वामी या आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बने। एस मुरलीधर उड़ीसा हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बने। और बताओ जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाईकोर्ट के कौन बने चीफ जस्टिस? पंकज मित्तल बने।
फिर है, हाल ही में किस नाम से रेल मंत्रालय ने 2020 में रेल मंत्रालय की उपलब्धियों पर एक बुकलेट जारी की है, जिसका नाम क्या है? बिल्डिंग एन आत्मनिर्भर भारत। तो अभी रेल मंत्रालय ने वर्ष 2020 में रेल मंत्रालय की उपलब्धियों पर एक बुकलेट जारी की है, जिसका नाम है बिल्डिंग एन आत्मनिर्भर भारत। तो इस बुकलेट में साल 2020 में भारतीय Railway की महत्वपूर्ण उपलब्धियों और पहलों को, यानी कि इनिशिएटिव जो इसने शुरू किए, उनको शामिल किया गया। नाम याद रखना इसका। और अभी हमारे Railway बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ बन गए सुनीत शर्मा, वो भी नाम याद रखना। फिर अगला प्रश्न आपका पूछा जा रहा है कि अभी किस राज्य के पूर्व गवर्नर बूटा सिंह का निधन हो गया, तो आंसर होगा बिहार। वैसे तो ये देश के पूर्व गृह मंत्री भी रह चुके हैं और बिहार के ये पूर्व गवर्नर थे बूटा सिंह, जिनका अभी निधन हो गया, तो उनका नाम याद रखना। तो डे वाला क्वेश्चन है हमारा, ये क्या है? विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 4 जनवरी को। तो देखो 2019 से हर साल 4 जनवरी को विश्व स्तर पर ये वर्ल्ड ब्रेल डे के रूप में मनाया जा रहा है। तो ब्रेल लिपि के बारे में आप जानते ही हो, जो दृष्टिहीन लोगों के लिए होती है, तो उसी ब्रेल लिपि के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए इसे मनाया जाता है। और 4 जनवरी को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि इस ब्रेल लिपि को विकसित किया था लुइस ब्रेल ने, उनका जन्मदिन होता है 4 जनवरी को, इसीलिए। अच्छा, ये भी याद रख लो कि ब्रेल लिपि में कितने डॉट्स होते हैं, इस तरह से 6 डॉट्स होते हैं ब्रेल लिपि में। फिर है प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन मिशन के कार्यान्वयन में उत्कृष्टता के लिए प्रथम स्थान किस राज्य को प्रदान किया गया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश को। तो अभी भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी मिशन के कार्यान्वयन में उत्कृष्टता के लिए वार्षिक पुरस्कारों की घोषणा की है, जिसमें सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों की श्रेणी में उत्तर प्रदेश ने पहला स्थान प्राप्त किया, उसके बाद मध्य प्रदेश और फिर आंध्र प्रदेश रहा, जबकि उत्तर पूर्व क्षेत्र और पहाड़ी राज्यों में त्रिपुरा टॉप पे रहा है और विशाखापत्तनम को सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाले नगर निगम का खिताब दिया गया। देखो उत्तर प्रदेश की जो कैपिटल है वो लखनऊ है। लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? एग्जाम में प्रश्न आता है, गोमती नदी के किनारे। और लखनऊ आपका निर्वाचन क्षेत्र भी है हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी का। यहाँ के योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री हैं, आनंदीबेन पटेल गवर्नर हैं। फिर है हाल ही में my tears with Rajiv triumph and tragedy नाम की बुक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा वजाहत हबीबुल्ला ने। तो अभी लेखक वजाहत हबीबुल्ला ने यह बुक लिखी है जिसका नाम है my tears with Rajiv triumph and tragedy. तो इस बुक में पाकिस्तान से निपटने में राजीव गांधी सरकार के प्रयासों के बारे में लिखा गया है। अनुपम खेर ने बुक लिखी है जिसका नाम है your best day is today. Doctor Krishna Saxena ने एक बुक लिखी थी अभी, अब बुके ऑफ फ्लावर्स, और शेफ हैं ये विकास खन्ना जिन्होंने बुक लिखी है अभी किचन ऑफ ग्रेटिट्यूड।
फिर अभी किसने bleeding India for aggressors thousand cuts नाम की बुक को लिखा है? तो आंसर होगा विनय कुमार सिंह ने। तो अभी युवा लेखक विनय कुमार सिंह ने देश की आंतरिक सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर की किताब लिखी है, जिसका नाम है bleeding India for aggressors thousand cuts. Arundhati Roy ने आपको याद होगा अभी एक बुक लिखी जिसका नाम है आज़ादी फ्रीडम फेसिज्म फिक्शन, और श्री अय्यर ने जो बुक लिखी है उसका नाम है who painted my lust red. फिर अभी किस देश ने टेम्पोन टैक्स को समाप्त कर दिया है? तो आंसर होगा ब्रिटेन ने। तो अभी ब्रिटेन में महिलाओं के सैनिटरी प्रोडक्ट्स पर लगने वाले पांच प्रतिशत वैल्यू एडेड टैक्स को समाप्त कर दिया गया है, जिसे अक्सर टेम्पोन टैक्स कहा जाता है। तो अब 1 जनवरी 2021 से महिलाओं के सैनिटरी प्रोडक्ट्स पर यह वैट लागू नहीं होगा और इस तरह से अब ब्रिटेन भी उन देशों की लिस्ट में शामिल हो गया है जिन्होंने पहले से इस टैक्स को समाप्त कर दिया। आपको बता दूं भारत भी इस लिस्ट में शामिल है। ब्रिटेन की कैपिटल लंदन है, करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग और प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन है, जो कि इस बार हमारे रिपब्लिक डे पर आने वाले थे, लेकिन अभी वहाँ पे कोरोना का एक नया स्ट्रेन फैल गया, उसके कारण उन्होंने कहा कि भैया हमने अपना आने का प्लान अभी रद्द कर दिया है। और एक तरह से तो बढ़िया ही है, नहीं आ रहे जी। फिर अभी किस देश ने मलाला यूसुफजई स्कॉलरशिप एक्ट को पारित कर दिया? तो आंसर होगा अमेरिका ने। देखो ये मलाला यूसुफजई ये पाकिस्तान के आप जानते हो, जिन्हें समाज कल्याण के लिए और तालिबान जैसे खतरनाक इलाकों में शिक्षा के प्रचार के लिए 2014 में नोबेल पीस पुरस्कार भी मिला था। और वैसे ये सबसे कम उम्र की व्यक्ति है नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली। जब मिला था ना 2014 में, जब इनकी उम्र थी 17 वर्ष, और 12 जुलाई को इनका बर्थडे होता है, जिसे मलाला दिवस के रूप में मनाया जाता है। अच्छा, तो इस स्कॉलरशिप में अमेरिका क्या करेगा? तो इसमें जो यूएसए है वो पाकिस्तान की महिलाओं को स्कॉलरशिप देगा, यानी जिन महिलाओं को स्कॉलरशिप मिलेगी वो अमेरिका आकर पढ़ सकेंगी और अमेरिका उनका सारा खर्चा उठाएगा। और अमेरिका से दो नाम याद रखो, अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति बन गई कमला हैरिस और फोर्टी सिक्स्थ नंबर के प्रेसिडेंट चुने गए कौन? Joe Biden. फिर है दादा साहब फाल्के पुरस्कार दक्षिण 2020 से किससे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा धनुष को। तो अभी फिल्म असुरन के लिए धनुष को 2020 के प्रतिष्ठित दादा साहब फाल्के पुरस्कार दक्षिण से सम्मानित किया गया। तो इस पुरस्कार से हर साल फिल्म इंडस्ट्री के बेहतरीन प्रतिभाओं को सम्मानित किया जाता है। फिर है हाल ही में पूर्वोत्तर भारत का पहला जिंजर प्रोसेसिंग प्लांट यानी कि अदरक प्रसंस्करण संयंत्र ये कहाँ पे स्थापित किया गया? तो आंसर होगा मेघालय में। तो भारत के नॉर्थ ईस्ट रीजन का ये पहला अदरक प्रोसेसिंग प्लांट है। एक्चुअली में भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में हर साल लगभग चार लाख पचास हजार मैट्रिक टन अदरक का उत्पादन किया जाता है, लेकिन प्रसंस्करण और कोल्ड स्टोरेज नहीं होने के कारण इसे स्टोर नहीं कर सकते, तो ये खराब ना हो जाए इस कारण इसे कम दामों में किसान को बेचना पड़ता है। लेकिन अब ऐसी समस्या नहीं होगी, क्योंकि अब पूर्वोत्तर भारत का पहला जिंजर प्रोसेसिंग प्लांट ये स्थापित किया जा चुका है। कहाँ पे? मेघालय में। मेघालय की कैपिटल देखो शिलोंग है और यहीं पे जो आपका इंटरनेशनल चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल है वो मनाया जाता है, लेकिन 2020 का पोस्टपोन कर दिया था, लेकिन 2020 का नहीं मनाया था कोविड 19 के कारण। मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा हैं, गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक। अभी आपको याद होगा पूर्वोत्तर भारत का पहला गाय अस्पताल ये भी स्थापित किया गया था कहाँ पे? असम के डिब्रूगढ़ में। और भारत का पहला टायर पार्क तो आप जानते ही हो पश्चिम बंगाल में स्थापित किया गया। अच्छा, पूर्वोत्तर भारत का पहला ग्लास ब्रिज आप कैसे भूल सकते हो? वो अभी बना कहाँ पे? बिहार के नालंदा जिले के राजगीर में, तो वो भी याद रखना इंपॉर्टेंट रहेगा। फिर अभी किस राज्य सरकार ने विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना को शुरू किया है? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश की सरकार ने। अब इस योजना में क्या होगा? तो इस योजना में जैसे दर्जी हो गए, टोकरी बुनकर हो गए, लुहार हो गए, मतलब ऐसे लोग जो आर्थिक रूप से कमजोर हैं, तो ऐसे लोगों के व्यवसायों को बढ़ाने के लिए उनको वित्तीय सहायता दी जाएगी ताकि उनके कारोबार को, उनके व्यवसाय को आगे बढ़ाने में मदद की जा सके। किस योजना के अंतर्गत? विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना के अंतर्गत, जो शुरू की है उत्तर प्रदेश ने। फिर है जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा पंकज मित्तल को। देखो अभी तक जो जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट की चीफ जस्टिस थी वो थी मित्तल, जो अभी रिटायर्ड हो गई। वो जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस थी। और अब उनके बाद कौन आ गए? पंकज मित्तल। तो देखो दोनों को याद रखना आसान हो जाएगा, पहले गीता मित्तल थी, अब पंकज मित्तल आ गए। मित्तल मित्तल ऐसे याद कर लो। बाकी संजीव बनर्जी अभी कहाँ के? तमिलनाडु हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बने। राघवेंद्र सिंह चौहान तो उत्तराखंड हाईकोर्ट के बने। और हिमा कोहली ये तेलंगाना की बनी और तेलंगाना हाईकोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस हैं ये। फिर है all India gem and jewellery domestic council के नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा आशीष पेठे को। तो अभी जेम एंड ज्वेलरी उद्योग की राष्ट्रीय शीर्ष संस्था है all India gem and jewellery domestic council, जिसने दो साल के लिए आशीष पेठे को अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया है, जबकि संयम मेहरा इनको उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया। तो ये जो all India gem and jewellery domestic council है, ये पूरे भारत में रत्नों और गहनों में व्यापार के प्रचार और विकास के लिए एक राष्ट्रीय व्यापार महासंघ है। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। सोमा मंडल आप जानते ही हो, सेल की पहली महिला चेयरपर्सन बनी। सुनीत शर्मा तो ये Railway बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ बने। और सुबोध कुमार जायसवाल सीआईएसएफ के नए डायरेक्टर जनरल बने थे। ये ऑप्शन इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए, इनको याद रखना। फिर किस बैंक ने बचत खाता खोलने के लिए वीडियो केवाईसी सुविधा को शुरू किया अभी? तो आंसर होगा आईडीबीआई बैंक ने। तो इस फैसिलिटी से कोई भी ग्राहक अपने घर पर बैठे बैठे वीडियो केवाईसी के जरिए सेविंग अकाउंट खोल सकता है। इसमें आपको बैंक जाकर के कोई भी फॉर्म वगैरह भरने की जरूरत नहीं है। और आपको बता दूं, कोटक महिंद्रा बैंक पहला बैंक बना था वीडियो केवाईसी शुरू करने वाला। बाकी आईसीआईसीआई बैंक अभी इसने मल्टीनेशनल कंपनियों के लिए इनफाइनाइट इंडिया नाम से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया था। इसने भी कुछ समय पहले वीडियो केवाईसी सुविधा शुरू की थी और Central Bank of India, National Payment Corporation of India के साथ मिलकर रुपे सेलेक्ट नाम से डेबिट कार्ड को लॉन्च किया था। और लक्ष्मी विलास Bank का तो विलय हो गया भैया अभी डीबीएस Bank ऑफ इंडिया में, मर्ज हो गया ये। देखो आईडीबीआई Bank की बात करेंगे, हेडक्वार्टर मुंबई में है, राकेश शर्मा इसके सीईओ हैं और इसकी टैगलाइन होती है बैंकिंग फॉर ऑल। फिर है पहला Khelo India sports school launch किया कहाँ पे? तो आंसर होगा शिलोंग में। तो अभी केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री हैं हमारे किरण रिजिजू, उन्होंने शिलोंग में असम राइफल्स पब्लिक स्कूल शुरू किया है और ये नॉर्थ ईस्ट में खेलो इंडिया योजना के तहत पहला स्पोर्ट्स स्कूल है। और इस खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल का मुख्य उद्देश्य क्या है? कम उम्र में युवा प्रतिभा की पहचान करना और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता के लिए उचित प्रशिक्षण और खेल उपकरण उनको प्रदान करना। याद रखना, देखो खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो 2021 में होंगे वो होंगे आपके हरियाणा में, और जो शिलोंग है ये कैपिटल है मेघालय की। बढ़ते हैं आगे। फिर है किस राज्य सरकार ने लॉन्च पेड योजना शुरू की? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश सरकार ने। तो अभी मध्य प्रदेश की सरकार ने युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए ये लॉन्च पेड योजना शुरू की है। तो इस योजना का मुख्य उद्देश्य है बाल देखभाल संस्थाओं से निकलने वाले युवाओं को रोजगार देना। मध्य प्रदेश की कैपिटल भोपाल है, मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हैं। फिर है अभी हाल ही में इंस्टाग्राम पर 25 करोड़ से ज्यादा फॉलोअर्स वाले दुनिया के पहले व्यक्ति कौन बन गए? तो आंसर होगा क्रिस्टियानो रोनाल्डो। तो पुर्तगाल के फुटबॉल प्लेयर हैं ये क्रिस्टियानो रोनाल्डो और उन्होंने सोशल मीडिया पर एक नया रिकॉर्ड बनाया है कि ये दुनिया के पहले व्यक्ति बन गए हैं जिन्होंने इंस्टाग्राम पर 250 मिलियन यानी कि 25 करोड़ से ज़्यादा फॉलोवर बनाए हैं। और ये फेसबुक पर सबसे ज़्यादा फॉलो किए जाने वाले व्यक्ति हैं और ट्विटर पर सर्वाधिक फॉलो किए जाने वाले खिलाड़ी हैं। अभी आपको याद भी होगा इन्हें सदी का सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर खिलाड़ी यानी कि player of the century award भी मिला था। इसके अलावा इन्हें अभी गोल्डन फुट अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। वैसे ये अवार्ड एक खिलाड़ी को उनके करियर में सिर्फ एक ही बार मिलता है। फिर वर्ष 2021 के लिए तेल और वसा में ट्रांस फैट एसिड पर लगाई गई सीमा क्या है? तो आंसर होगा तीन प्रतिशत। तो अभी फसाई, फसाई मतलब Food Safety and Standard Authority of India ने 2021 के लिए तेल और वसा में ट्रांसफैट एसिड की मात्रा को तीन प्रतिशत कर दिया है। पहले ये है ना पांच प्रतिशत था, लेकिन अब इस लिमिट को घटा करके तीन प्रतिशत कर दिया और 2022 के लिए इस लिमिट को दो प्रतिशत कर दिया। और वैसे आपको याद होगा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अपने सभी सदस्य देशों को 2023 तक ट्रांसफैट को पूरी तरह से खत्म करने के लिए कहा है। फिर कौन सा राज्य ये तेईस जनवरी को देश नायक दिवस के रूप में मनाएगा? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल। तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती मनाने के लिए पश्चिम बंगाल तेईस जनवरी 2021 को देश नायक दिवस के रूप में मना रहा है। पश्चिम बंगाल की कैपिटल कोलकाता है। कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? तो हुगली नदी के किनारे। ममता बनर्जी यहाँ की मुख्यमंत्री हैं और जगदीप धनखड़ गवर्नर हैं।
फिर है हाल ही में किसे भारत में ब्रिटिश उच्चायुक्त नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा अलेक्जेंडर एलिस को। तो अभी अलेक्जेंडर एलिस को भारत में ब्रिटिश उच्चायुक्त यानी कि हाई कमिश्नर के रूप में नियुक्त किया गया है। और ये किनका स्थान लेंगे, किनकी जगह लेंगे? फिलिप बार्टन की जगह लेंगे। अच्छा, अगर उल्टा आपसे पूछ लें कि ब्रिटेन में भारतीय उच्चायुक्त कौन है, हाई कमिश्नर कौन है, तो गायत्री कुमार है। और एक और नाम याद रखो, चैतन्य वेंकटेश्वरन का, ये एक दिन के लिए भारत में ब्रिटेन की उच्चायुक्त बनी थी। बाकी एवा मुर्तो ये एक दिन के लिए फिनलैंड की प्रधानमंत्री बनी थी। वैसे फिनलैंड के प्रधानमंत्री सना मारिन है। और मारा गोमेज ये फुटबॉल खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर महिला बनी, अर्जेंटीना से हैं। और दुआर्ते पचेको पुर्तगाल से हैं, इंटरनेशनल पार्लियामेंट्री यूनियन के अध्यक्ष बने। फिर अभी किसे doctor APJ Abdul Kalam scientist पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा डॉक्टर अमित केसरवानी को। तो अभी डॉक्टर अमित केसरवानी को कृषि विज्ञान में उनके उल्लेखनीय योगदान और इंटरनेट मीडिया के माध्यम से नए छात्रों को मार्गदर्शन करने के लिए उन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बाकी हेमंत कुमार डीआरडीओ ने इन्हें साइंटिस्ट ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया था। पंडित सतीश व्यास 2020 के तानसेन सम्मान से सम्मानित किया गया। और Ranjit Singh Disale global teacher prize जीतने वाले पहले भारतीय बने ये, इसलिए इनका नाम इंपॉर्टेंट रहेगा भैया। फिर अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक प्राकृतिक गैस पाइपलाइन का उद्घाटन किया जो किन दो शहरों को जोड़ेगी? तो आंसर होगा कोच्चि और मंगलुरु को। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 450 किलोमीटर लंबी केरल के कोच्चि से कर्नाटक के मंगलुरु तक प्राकृतिक गैस पाइपलाइन का भी उद्घाटन किया है। और इस पाइपलाइन को 3000 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया गया है। किसने तैयार किया? गेल ने। और देखो यहां से लिंक करके मैंने आपको एक और पॉइंट याद करवाया था कि अभी मोदी जी ने ही इंटरनेट को बढ़ावा देने के लिए चेन्नई से अंडमान निकोबार की जो कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर तक फाइबर ऑप्टिकल केबल का भी उद्घाटन किया था। बाकी आपको याद होगा कुछ समय पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और नेपाल के प्रधानमंत्री ओपी शर्मा कोली ने बिहार के मोतिहारी से नेपाल के अमलेखगंज के बीच बिछाई गई पहली पेट्रोलियम पाइपलाइन का भी उद्घाटन किया था। बाकी तो आप जानते ही हो ये पॉइंट कि भारत की पहली सोवी किसान रेल का भी उद्घाटन किया मोदी जी ने, जो कहाँ कहाँ चल रही है, पश्चिम बंगाल के शालीमार से महाराष्ट्र के संगोला तक। अच्छा, अब आपके लिए आज का प्रश्न कि भारत की पहली किसान रेल ये कहाँ से कहाँ चल रही है, और एक और प्रश्न, दक्षिण भारत की पहली और देश की दूसरी किसान रेल ये कहाँ से कहाँ चल रही है। वैसे ये प्रश्न मैं आपको आगे फिर से कराऊंगा, रिपीट करवाऊंगा, लेकिन उससे पहले आप कोशिश करो इसका आंसर देने की। फिर है फरवरी 2021 में खेलो इंडिया विंटर गेम्स का दूसरा संस्करण ये कहाँ पे होगा? तो आंसर होगा गुलमर्ग में। तो खेलो इंडिया विंटर गेम्स का दूसरा संस्करण है जो कि जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में होगा 11 फरवरी से। बाकी खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो 2021 में होंगे इस साल, कहाँ पे होंगे? हरियाणा के पंचकुला में होंगे। और इस बार इसमें चार नए गेम्स को ऐड किया गया। कौन कौन से गेम है वो? एक तो है गटका जिसका संबंध पंजाब से है, एक कलारी पयट्टू है जिसका संबंध है केरल से, एक ता है जिसका संबंध मणिपुर से है, और एक मल्लखंब है जिसका संबंध मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र से है, और वैसे मध्य प्रदेश का तो ये राजकीय खेल है। तो ये आपको चारों याद रखने नाम। बढ़ते हैं आगे। फिर है देश का पहला प्रवासी सेल ये किस शहर में खोला गया? तो आंसर होगा सूरत में। तो इस सेल को स्थापित करने का उद्देश्य ये है कि देश के विभिन्न राज्यों से लाखों की संख्या में आ रहे सभी प्रवासी मजदूरों का व्यवस्थित डेटाबेस तैयार करना और उनके लिए आवास, स्वास्थ्य, बीमा समेत अन्य सेवाओं को बेहतर बनाने का कार्य करना। और इसका शुभारंभ किया हमारे पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने। सूरत जो है ये किस नदी के किनारे है? तो ताप्ती नदी के किनारे स्थित है, जिसे सिल्क सिटी या डायमंड सिटी भी बोलते हैं। बाकी देखो आप जानते हो देश का पहला शहद प्रयोगशाला ये गुजरात के आनंद जिले में खुला है और भुवनेश्वर जो कि उड़ीसा की कैपिटल है। अभी एफ एस एस एम के लिए I S O certificate पाने वाला पहला शहर बना था ये भुवनेश्वर। एफ एस एस एम मतलब faecal sludge and septage management. बाकी देश का पहला और दुनिया का दूसरा इन्फेंट्री म्यूजियम ये बनेगा इंदौर में। फिर एक गर्भपात को वैध करने वाला पहला लैटिन अमेरिकी देश कौन सा बन गया? तो आंसर होगा अर्जेंटीना। एक्चुअली में अभी तक यहाँ पर अबॉर्शन कराना एक कानूनी अपराध था और वैसे तो केवल दो ही स्थिति में इसे अलाउ किया जाता था, या तो लड़की रेप पीड़िता हो या डिलीवरी के समय डॉक्टर ये कह दे कि केवल माँ या बच्चे किसी एक को ही बचाया जा सकता है, तो तभी अबॉर्शन कराया जा सकता था। पर अब ऐसा नहीं है, अब चौदह सप्ताह तक की गर्भवती महिला के गर्भपात को अलाउ कर दिया गया है। बात अर्जेंटीना की है, कैपिटल इसकी ब्यूनस आयर्स है और अर्जेंटीना पीसो करेंसी है, प्रेसिडेंट अल्बर्टो फर्नांडीज। फिर अभी हाल ही में सीसीटीवी सर्विलांस में दुनिया में किसने टॉप किया? तो आंसर होगा चेन्नई। और डेली अगर आप लोग हमारे current affairs का लेक्चर पढ़ते होंगे तो आपको याद होगा कुछ समय पहले हमने पढ़ा था कि सीसीटीवी की निगरानी में दुनिया में टॉप शहर है चाइना का ताइवान, पर अब ये रैंकिंग बदल गई है। तो अब नई रैंकिंग आई और उसके अनुसार तमिलनाडु का जो चेन्नई है ये सीसीटीवी की निगरानी रखने के मामले में टॉप पे आ गया। सीसीटीवी का फुल फॉर्म क्या होता है? Closed circuit television. बाकी हैदराबाद से आप याद रख सकते हो विश्व का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर खुला है यहाँ पे। और बीजिंग में आपको हेडक्वार्टर मिल जाएगा देखो शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट Bank का भी।